बैस्वागत है, स्वागत है, हम सब के लिए गर्व और गौर्व का शण है, मान्ये प्रधान मंत्री जी सविधान को अनमन करें, भारात माता की, भारात माता की, वन दे, वन दे, वन दे माता की द्कष्व निसित्ट इंदि आता की, भारात में तथे जूआ पैल माता की, बिए वन दे, वन दे, वन दे, वन दे, वन दे भौरात मैं घझा और गरणनगी यूँसए्न मुट्बूई और इस इस जीड़िडेशंट अचीछ एस जीज़ीं कोन्ती है अर अर अरी अरसे लेश़िश्ट वे घट इच्छ लगज़िज़ इस ने लॉड़ब है वेरो इस तन्यूर में एलाग प्रफिश्ट एक उन्यूर कि एलाग चेंपार कि एलाग बेसे एकोनमी के इसए एक आज अलाग अगमी इडिल इनियूरद्ट की यंट कर अधिर कि अगुनाना प्रफिशवान टिया वंकि उनके आजिया वाराग वजया सन एलाग तो एक इस्पलिस्मी इजु कर था लुट, इस्वाबसक्तू मार्णाएख को स czystू. अध्यागाまरे प्रस लीजु कर अटने सिर्थ के लिए ऑने अरेखें़ मेश मोले से लिए दू. में थाना इजै आल अबएब दिया इसंद आए अरिडैरी all अवेडिये ह के वे इनीवेरा इसना zal right अबस्ता आंक भीजापितína कॉ में इसंद इसंदरिशちは इड़ीन आवाइप ढब एसे स्वाइब वblिद इस इन की औ कर अ का आए arm Wellud प्रबिक गरेशंट, गर्पर गर्पॉर्नाई कि अमी अबे तो शेह वां प्रवी चुछी अबेशी अबीन अब्स तो चिप बालना है अब अवाद्ट को लग्वद इंट, जरो जरुंधियों अब्सके लादस लिव्टम्नाद सब्सक्वाइंट, अविन इन ज्यूठी इन अबाद इस्टोने कि अजयां शेजू नियर विवारी तूरीज पर्टी इसेंप्राइंग कि अच्केली उना जयान। अरेंडर मोडिजी जी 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 अभर ईंडिया सकति आरी ओोने और रोने आर जा करिको इंडिया न्यें एंडिया जने इन्या अटे ंरीन क्योंव एड़ारोशी रे झाफ्टाइ आपको तो पुम्सक्राइब है जाते हैं करू जाते हैं जाते पावार्था रफ बीज़ लुप में टो संदेखां जाते हैं इन लुप वर्फिट टर्फ चाड में लुप अर टौछ टिर संदेखा चारी आप लुप लटी अपैस देनले इस भर प्रफिर्ट हैं टारी प्लमेट फच्वाहिशका muffin नहीं सब्सक्ताओ गजार अगाने। इसलिए्सी अगशद जा नहीं सुलưज़ा झाहिम जाक में जाैंने की ठाल इसलिए नहीं werd क tricky ऑंदों 350 आशी संद्ट But recently, we are moving very aggressively. The reason is very clear. We are having a leader. That leader is Narendra Modi. Now, I proudly propose the name of Sri Narendra Modi-ji on behalf of Telukaji Samparthi for the post of Prime Minister of this great nation. Through his vision of Sabka Saath, Sabka Vikas, and Vikasit Bharat, and through the collective efforts of NDA, we can become a zero-poverty nation that is possible only by Narendra Modi-ji. This is a historic moment. All of you are here. Telukaji Samparthi is having relations with NDA from the beginning. My leader, my party founder, great NTI Ramara Garu. You are all there. Always, he was worked for the people. And also, he told very clearly, I don't know isms. I know only ism. That is humanism. That is NTR. That vision, Narendra Modi-ji is making a reality in India. We are very happy for this moment. I thank all of you. This time, we had a historic win of the election. We have won historic elections. If you say 95% seats, we have won in Andhra Pradesh. That is the big victory. I have seen so many elections. He is the first of its kind. That is the confidence people are having on NDA. And all leaders, my friend, Pawan Kalyanji is here, Janasena leader. Janasena, Telukaji Samparthi, and also BJP, we worked together without having any reservations. Here, State President Parandeshwari also is here. All leaders, we worked very well. That is the results we got it. I am very happy to share some of my ideas with you. This is the proudest moment in my life. Thank you. Thank you, Varad. और ये बहुती खुसी की बात है. दस साल से ये प्रधान मंत्री हैं और फिर प्रधान मंत्री होने जा रहे हैं. और इन्होंने पूरे देश की सेवा की. अब पूरा भरोसा है कि जो कुछ भी बचा है. अगली बार ये सब पूरा कर देंगे. आज जो भी हर राज्य का है. और हम लोग पूरे तौर पर सब दिन इनके साथ रहेंगे. और पूरे तौर पर जो कुछ भी है आज जिस तरह से भी ये करेंगे बहुत अच्छा है. और आप जान लिजिए कि कुछ लोग हम लोगों को तो अब लगता है कि अगली बार जो आप आईएगा न तो इस बार हम देखें कि कुछ इधर उधर कुछ जीत गया है. अगली ब और यह सब कोई काम किया है. उन लोगों ने आज तक कोई काम नहीं किया है. देश की कोई सेवा नहीं किया. लेकिन आपने इतनी सेवा किया है और उसके बाद इस तरह से हुआ है तब इस बार फिर जो मौका मिला है तो इस मौका के बाद आगे अब उन लोगों के लिए अब यहार आदेश बहुत आगे बढ़ेगा अब यहार वहार का भी तो सब काम होई जाएगा जो कुछ भी बचा हुआ है उसको ही करतेंगे सबसे पुराना ही राका है तो इसलिए हम लोग तो पूरे तोर पर हर तरह से जो आप चाहिएगा उस काम के लिए हम लोग लगे रह हैं तो अच्छे ढंग से अपनी बात कर रहे हैं तो सब लोग ठीक हैं हम मिलकर के सब लोग चलेंगे और हम लोग पूरा आपके साथ रहेंगे और आप पूरे तेज को कितना आगे बढ़ाएंगे, यह बहुत पूछी की बास होगी, यही हम लोगों को कहना है, अब मेरा आगरह यही है, कि जल्दी से जल्दी आपका काम सुरू हो जाया, सपतगरन हो जाया, अब आप एतवार को करने वाले हैं, तो हम तो चाते थे कि आजो हो जाता तो लेकिन आपके जब इच्छा है तो जब भी हो जितना तेजी से काम हो जाया तो बहुत अच्छा है और बहुत अच्छा रहेगा अब इस बार हम लोगों का इससे बड़ी खुसी होगी और पूरे देश में इसका बहुत जादे फाइदा है इधर उधर कोई करना चाहता उसको कोई लाव नहीं है तिसलिए मैं आपका अविनंदन करता हूँ और आपके नित्रत में सब लोग काम करेंगे सब लोग चलेंगे इनी सब लोग के साथ और आप सब लोग इतना खुसी हैं सब पार्टी के लोग मैं उनका भी अविनंदन करता हूँ और यही कहूंगा कि हम लोग इनके साथ रहेंगे और एक साथ हो करके जो कुछ भी करेंगे इनकी बात को मानते हुए हम लोग आगे चलेंगे इनी सप्थों के साथ बहुत भवध धन्यवाद सरकार चलाने के लिए बहुमत आवश्यक है लोगतंत्र का वही एक सिध्धान्थ है लेकिन देश चलाने के लिए सर्वमत बहुत जरूरी होता है और मैं आदेश वासियों को यहां से विश्वात दिलाना चाहता हूं कि आपने जिस प्रकार के हमें बहुमत दे करके सरकार चलाने का सवभाग्य दिया है यह हम सब का दाईत्व हैं कि हम सर्वमत का निरंतर प्यास करेंगे और देश को आगे ले जाने के लिए हम कोई कोड कसर नहीं छोड़ेंगे हर किसी ने ही ही सोजा जहां कम वहां हम अगर तो कमी है तो मैं आउँगा मैं मैंनत करूँगा लेकिन तुम्हें कमी नहीं रहने दुगा जहां कम वहां हम यह हर कारकरता ने जीकर के दिखाया है और तभी तो जीत आती है कि विख्सीज भारत का हमारा जो सपना है आने वाले पचीस वर्थ पहले मैंने दस साल कहा था यह मैं पचीस साल कह रहा हूँ आने वाले पचीस सांग महाप्रभु जगनाज जी की कृपा से उड़ी सांग देश की विकास जात्रा के ग्रोथ एंजिन पर की एक होगा मैं तो अपने काम में कुछ व्यस्तर था बाद में फॉन्फिन आराश चुरू हो गए तो मैंने किसी को पूछा यार ये तो ठीक है आकड़े मागड़े तो मुझे ये बताओ कि EVM जिन्दा है कि मर गया क्योंकि ये लोग ताई करके बैठे थे कि भारत के लोगतंत्रों लोगतंत्र की प्रक्रिया के प्रदी विश्वासी लोगों का उड़ जाए और लगा तार EVM को गालिज देना और मुझे तो लगता था कि साइद इस बार वो EVM की अर्थी निक्काश जुलूस निकालेंगे लेकिन चार जुन शाम आते आते उनको ताले लग गए EVM ने उनको चुप कर दिया ये ताकत है भारत के लोगतंत्रों ले ये ताकत है भारत के निस्पत्ता की ये भारत है भारत की ताकत है भारत के चुनावी तंत्र की चुनावायों की और मैं मानता हूँ कि ये आशा करता हूँ की पांच साल तो अब EVM साइद मुझे नहीं सुनाई देगा लेकिन जब 29 में हम जाएंगे तो फिर से जाएद EVM को लेकर करके नाजनी की चुरूआ करीगे लेकिन के सुत्रे के दबाव भाए बहुत कावभाए आप देखिए चुनाव के समय मैंने पहली बार देगा शायद हर तीसरे दिन इलेक्षन कमिशन के काम में रुकावट आए इसके लिए सुप्रीम कोड के दरवाजे खट-खट आए गए पार्टी पार्टी के अप्लिकेशन और एक ही टोली थी और लोग तंतर के प्रतिक दिन का भरो भार अभिस्वास ऐसे लोग सुप्रीम कोड का उप्योग करते हुए कैसे रुकावट डाले इसका अंदिरंतर प्रियास करते रहे और चुनाव आयोग की ताकत का एक बड़ा हिस्सा अधालतों में इस पी कबर्स में चुनाव के पी कबर्स में यानि कितनी निराशा लेकर के ये लोग मैदान में आये थे कि उन्होंने पूरा हमला उसी इंस्टिटूट पे लगा दो ताकि चुनाव के कोई भी परणाम आये हम दुनिया के सामने भारत को भी बड़नाम कर लें ये शडियंतर का हिस्सा था दोस्तो और कभी भी देश उनको माफ नहीं करेगा साथियों इंडी गड़वन्दन वाले जब ये इवी इन का विरोग करते हैं तो मैं सिरफ एक चुनाव के रूप में नहीं देख रहा हूं मैं मानता हूँ लोग मन से पिछली शताबनी के सोच वाले लोग है टेकनलोजी को हम महत्व न समते हैं तो टेकनलोजी स्विकार करने को तैयार है और ये सिरफ इवी इम में दिखाई दिया ऐसा ने यूपी आई में दिखाया जब हमने कहा है कि हिंदुस्तान के लोग डिजिटल ट्रांचेक्शन करें ये फिंटक के दुनिया में आज उदुस्तान का नाम हो गए मानने को तैयार ने है आधार आज देश के पहचान बना है मैं तो देख रहा हूँ कि मुझे कई देश कहते हैं कि हमें आधार के पद्ददी से आगे बढ़ना है आप कैसे मदद कर सकते हैं उस आधार को रोकने के लिए सुप्रीम कोड में बार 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 जाकर के परिशानिया पर आगे याने मूलत है ये प्रगतित के विरोधी आधुनिक्ता के विरोधी टेकनोलोजी के विरोधी इंडी अलायंस हमने देखा है साथियों इस देश के लिए ये भी चिंता का विशा है कि विश्व में भारत के लोगतंत्र की ताकत को कम आकने का प्रयाज़ और कितना एक्स्ट्रीम है मैं दुनिया में ढोल पीट रहा हूं कि हम मदर अब डेमोक्रेसी है और ये दुनिया में जाकर बता रहे नहीं नहीं हमारे देश में देमोक्रेसी जेसा कुछ नहीं को मोदी बेट गया है चाय बेचने वाला यहां पहुँच कैसे गया कुछ तो गड़बड़की होगी ये जो इनकी मनस्तिती है भारत के नागरीकों को चुनाव प्रक्रिया के प्रति अविश्वास पढ़ा करेका जो उनका सडियंत्र है मैं मानता हूँ कि अब दुनिया भी भारत के लोकतंत्री की विविदता, विशालता, व्यापकता, गहनता इन सब को भी जानने समझने के लिए आकरशित होगी ऐसे ही इस चुनाव के नतीजे में देख रहा है साथियो जब दोजार एक तारीकों मद्दान पूरा हुआ और चार तारीकों काउंगी इस बीच की चीजों को आप देखिए योजना बद्ध तरीके से देश को हिंसा की आग में जोकने का भाशा बयान दिये जा देखिए यहां इखटे होना यहां पहुँचना यहां करना कुछ लोग इस चीज को गंबीर नहीं लेते हैं लिकिन यह बहुत गंबीर है आप भारत के लोकतंत्र को पहले उसकी ववस्ता को अनादर करते हो अब परिणाम आने से पहले एक ऐसा माहूल बना दो कि बस आउग लगा देंगे हर प्रकार जिम शब्दों का अर्थ यही निकलता है कि उन्होंने देश को उस दिशा में ले जाने का प्रयास किया था लगातार देश को गुमरा करने का प्रयास किया गया देश के लोकों को बाटड़े का प्रयास किया अरे चुनावे के ऐसा लोकोत सब होता है कि जादा से जादा लोकों को हम जोड़े तोड़ने के लिए नहीं होता है लेकि हर प्रकार से कोशिज यही की गया साथियों मैं मानता हूँ कि 2024 के लोकों के चुनाव के जो नतीज़ है हर परामिटर से देखेंगे दुनिया यह मानती है और मानेगी कि यह एंडिये का महाविजय है और आपने देखा दो दिन कैसा चला चैसे हम तो हार चुके गए सब चारो कर भी यही दिट्टा था क्योंकि उनको अपने कार करताओं का मोरल हाई करने के लिए ऐसे कालपनी परेग यह करने पड़ रहे हैं और साथियों गढ़बंदन के इतिहास में अगर आपड़ों के हिसाब से देखें तो यह सबसे मजबुत गढ़बंदन की सरकार है लेकिन कोशिस है की गई कि इस विजय को स्विकार ने करना उसको पराजय के छाया में डुबो के रखना लेकिन उसके ऐसी चीजों की बालमुर्ति हो जाती है और हो भी गई लेकिन देशवासी जानते हैं कि नहम हारे थे नहम हारे है लेकिन चार तारिक के बाद हमारा जो गईवार रहा है वो हमारी वो पहचान बताता है कि हम विजय को पचाना जानते हैं हमारे समस्कार ऐसे है कि विजय की गोद में उन्माद प्यादा नहीं होता है और नहीं पराजीत लोगों के प्रती उपहास करने के हमारे समस्कार है हम विजय को भी पचाते हैं और पराजीत का भी उपहास करने की विक्रुती हम नहीं पाते हैं कि हमारे समस्कार है अब किसी भी बालक को पूछो कि बें लोगसभा के चुनाओं के पहरे सरकार के इसकी थी तो कहेगा NDA 24 के नतिजों के बाद सरकार के इसकी बनी NDA फिर हारे कहां से भई पहले भी NDA थी आज भी NDA और कल भी NDA आप सोचिए दस साल बाद भी कॉंग्रेस सो के आखेड़ों को नहीं छूपाई और अगर मैं 14, 19 और 24 तीन चुनाओं को जोड़ करके कहूं कॉंग्रेस के तीन चुनाओं जोड़ूं तो इन तीन चुनाओं में जितनी सीटे ने मिली है उससे जानदा हमें इस चुनाओं में मिली है और मैं साब देख रहा हूं थाती हो ये इंडी वालों को अंदाज नहीं है वे धीरे धीरे पहले तो डूब रहे थे अब तेज गती से ये गर्त में जाने वाले हैं साथियों इंडी अलाइंस वाले देश के सामान्य नागरिकों की जो समझ है आज भी वो उसके सामर्थे को समझ नहीं पाए या समझना चाहते नहीं है भारत के सामान्य व्यक्ति की भी एक समझ है और जो जमीन से जुड़ा रहते है ने वो समझ को छूता है समझता है, पैचानता है वो बहां नहीं है साथियों इन लोगों का जो बैवार रहे चारतारिक के बाद नशा करता था कि वे लोकतंतर का सम्मान करेंगे लेकिन उनके बहवारच लगता है कि शायद उनमें ये समस्कार आएं इसके लिए मैं और इंतजार करना पड़ेगा और तो मैं ज़्यादा कुछ कह नहीं सकता हूँ और ये वो लोग है जो खुद की पार्टी के प्यम का अपमान करते है उसके निर्णों को फार देती है खुद की पार्टी को विज़ेशी में माना आजाए तो उसके लिए चैर नहीं होती थी ये सारे द्रश्य आपने देखें हैं अब मैं समझता हूँ कि इन सारी स्थितियों में से हम लोकतंत्र के मजबूतिय और जनता जमाद गरादन के परती आस्था इसको हम साथियों लोकतंत्र हमें सब का सम्मान करना सिखाती है बिपक्ष में भी जो सांसजीत करके आए है मैं उनको भी बढ़ाई देता हूँ और मैं पिछले दस वर्ष में एक चीज़ मिस कर रहा था कि डिबेट पार्टिसिपेशन क्वालिटी अब डिबेट मैं मिस कर रहा हूँ लेकिन मैं आश्या करता हूँ कि अब इस नया जो सदन बना है वो कमी मुझे खलेगी नहीं शायद हमारे साथी भी राष्ट हीर्ट की नियत के साथ सदन में आएंगे और भने वो विपक्ष में बैठे होंगे लेकिन राष्ट के विपक्ष में नहीं है हमारे विपक्ष में राष्ट में हम सब एक ही पी सामे है राष्ट में हमारा कोई पक्ष विपक्ष नहीं है राष्ट में हमें एक से चालिक करोड है और मैं आशा करता हूँ कि वो राष्ट हीत की भावना को लेकर के सदन में आएंगे और सदन को सम्रुद्ध देने में वे कुछ न कोई योगदान करेंगे सथ्वे 24 का जनादेश एक बात को बार-बार मजबूती दे रहा है बार-बार मजबूती दे रहा है कि देश को आज के मातावरम है सिर्फ और सिर्फ एंडिये पर ही भरोसा है और जब इतना अतूट विश्वास है इतना भरोसा है तो स्वाबाविक है देश की अपेक्षाएं भी भड़ेगे और मैं इसे अच्छा मानता हूँ और हम सब का कर्तब भी मानता हूँ और इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने के लिए और मैंने पहली भी कहा था कि जो दस्वर्स हमने काम किया है वो तो ट्रेलर है और वो मेरा चुनावी वाक्या नहीं था यह मेरा कमिट्मेंट है हमें और तेजी से और विस्तार से और तेज गती से देश के आकांख्षाओं को पूर्ण करने में रत्ती फर्मी विलम नहीं करना है जनता जनारण चाहती है हम पहले से ज़्यादा डिलीवर करें जनता चाहते हैं हम खुदी हमारे पुराने रकोर्ड तोड़े और मैं साथियों एक तरफ एंडिये रखू दूसरी तरफ भारत के लोगों के सपने और संकल्पों को रफो तो मैं कहूंगा एंडिये न्यू इंडिया डेवलप इंडिया एस्पिरेशनल इंडिया और इसी केस इसी सपने और संकल्पों को पुरा करना ये हम सब का संकल्प भी हैं कमिट्मेंट भी हैं और हमारे पास रोल मैप भी हैं साथियों एंडिये ने हमेशा हुए करप्शन फ्री रिफाम ओरिएंटे स्थीर सरकार देश को दिये जब जब हमें अवसर मिला हम लोगों ने काम किया है उसके सामने कॉंग्रेस नेटरूत वाली यूपिये अब उन्होंने पुरानी अपनी छबी सुधारने के लिए नाम बदल दिया लेकिन पहचान गोटालों की है आए दिन गोटाले यही पहचान दही है और नाम बदलने के बावजुद भी देश उनके गोटालों को नहीं भुलाएं उनको नकारा और मैं कह सकता हूं साथिओ इंडी एलाइंस वालों ने एक व्यक्ति का उपोज करने के वन पॉइंट एजेंडा के कारण देश की जनता ने उनको ही उपोजिशन में बिठा दिया है एंडी ए विक्सिद भारत इस संकल्प को लेकर के चुनाओं में गया था देश के लिए सकारात्मक्ष सोच को लेकर के गया था देश की युवाश शक्ति के सामर्थ का समझ करके नए अवसरों को लेकर गय देश को आगे बढ़ने की बात लेकर के गया था जब की हमारे सामने जो लोग पे भरम पहलाना जूट पहलाना यही गुमरा करने वाले काम यही करते रहेते हैं अब अब एंडी एव और उनका का देखें इवन नामांकन में जाएंगे तो भी आपको देखेगा उनका चुनाव प्रचार उनका नामांदा हम लोगों का एक एक दरश्य देख लिए जोर उनका एक एक दरश्य देखिए कितना बढ़ात दरा है हर चीज में उनका करेक्टर दिखाई देता है और क्या रहा फोटोगाप के लिए तो उनका ने एलाइंस गोशित कर दिया लेकिन कितने ही राज्यों में वो आपस में लड़ते रहे हैं चुनावी जंग में एक दूसरे की पीट में चुरा बहुते रहे हैं कभी उनका ने कहा कि ये तो हमारा वैचारिक एलाइंस है वो विचार लिवल पर ठीक है बागी नीचे तो हमारा अपना हम तयार करेंगे और अब फिर वो नों गें कहा कि हम तो सीट के आदार पर एलाइंस करेंगे टोटल न भी करें ये भी खेल खेला और अभी अभी तो चुनाव पुरावज शुरू कर दिया कि ये तो हमारा एलाइंस लोग सावा के चुनाव के लिए इता बाद में नहीं है ये भी शुरू कर दिया याने मैंने बहुत पहले कहा था कि आप देख लेना चार जुन के बाद बिख्राव शुरू हो जाएगा और वो शुरू हो चुका है इसका मटलब ये हुआ कि वो सिर्फ और सिर्फ सत्ता सुख के लिए एक दुसरे का साथ देने की कोशिश करते थे लेकिन उनमें उनका अगर स्वार्थ निश्टित होता तो तो साथ देना वरना नहीं देना ये करक्टर था साथियों ये लोग कितने ही बड़े जूठे बोलते रहे हैं और आप देखे चुनाव के समय उन्होंने देश के सामाने नागरी को गुम्रा करने के लिए जो परचियां बाटी कि ये देंगे और वो देंगे और डिकना देंगे फलाना देंगे दो दिन से मैं देख रहा हूँ कि कॉंग्रेस के दप्तरों पर लोग कतार लगा के खड़े हैं कि ये परचिय हैं एक लाग रुपिया कोहा है लाओ भई मांग रहे हैं लोग याने आपने जनता जनादन के आखों में कैसा न उनको ब्रमित किया कैसी आँख में धूल जोग दी कि वो बेचारा सामान नागरी के मान के चलता नहां भई चार जन के बाद रुप्य मिल जाएगा इसलिए उन जाके खड़ा रहे गया और अब इसको धका मारा जा रहा है डंडे मारे जा रहा है वहाँ से निकाला जा रहा है अब इस प्रकार का चुनाव यह अपने आप में देश के गरीबों का अपमान है हमारे देश के सामान नागरी को का अपमान है और कभी भी देश ऐसी हरकतों को न भूलता है नहीं कभी माप किये बिना माप कभी करता है साथियों हमारे लिए संतोस की बाद है कि हमें कमिट्मेंट से काम कर रहे है दस साल में हमने पचीस करोड गरीबों को गरीबी से बाहर लिकाला है गरीब कल्यान का एक सुरक्षित मजबूत कबच दिया है हमने उसको और उसके अंदर भी एक नए एस्पिरेशन पाता हुए कि हाँ अब मुझे गरीब नहीं रहना है और उसके लिए मुझे जो हो सगया मैं हर अवसर का फाइदा उखाऊंगा तीन करोड गरीबों को घर यह ऐसे कहने का अकड़ा नहीं है कितनी महनत पढ़ती है मुझे मालू है लेकर हम सफलता पुर्वक इसको कर पाए है चार करोड लोगों को दे चुके है तीन करोड का हम संकल्प लेकर के आज से आगे बढ़ेंगे यह भी हिम्मत है कि चार करोड देने के बाद जिन परिवारों का विस्तार हुआ है जरूरत पड़ी है और राज्यों की भी उसमें इच्छा है तीन करोड नए घर बनाने का संकल्प सत्तर वर्ष के आउसे उपर के वेक्तियों को नागिल्गों को पांच लाग रुपे तक इलाज के लिए मुफ्त इलाज की गवस्ता मुद्रय उद्दा के तहरत हमारे नव जवानों को कारोबार के लिए बिस्त लाग तक करें उनकी बैंक से उनको लोन मिले इसकी गवस्ता यह मैं समता हूँ कि वाइदा हमारे तीसरे कारकाल की एक गारंटिया सब मैं तो भी बताता नहीं हूँ लेकिन इन गारंटियों के प्रती हम कमिटेड हैं और उसे पूर्ण करने के लिए हम कोई कमी नहीं रखेंगे ऐसे लोग कोई पहुँचेंगे बस साब मेरा अच्छा सबन्द है मंत्री में आपका नंबर कर सकता हूँ हमें भी पता नहीं होता है यार हो सकता है मिनिस्टर बनने का ही रास्ता होगा तो हम भी गलती से उसका हाथ पकड़ लेते हैं और वो पता नहीं किस खाई में डुबो देता है कभी कभी तो साइथ आप तो टेक्नलोजी ऐसी है कि हो सकता है मेरे सिगनेचर से कोई लिस्ट बाढ निकल जाए कि ये मंत्री बन गए हो सकता है कोई बुद्धिमान डिपांट्मेंट भी बाढ दे तो आज का कई लोग सरकार बनाने में लगे हुए है मंत्री बाढ रहे हैं पद बाढ रहे हैं व्यवस्ता बाढ रहे हैं मैं आपसे आगरपुरो कहता हूँ और जो मोदी को जानते हैं ये सारे प्रयास निरर्थ अगवे आप भी किसे का फोर आजाए तो बदस पर वेरिफाइ कीजिए कि जितने फोन किया है वो सचमुच में अथोरिटी है अधर बाइस कोई भी कहा भाई आपको नाम हो गया है सुवे परिवार को बिला दीजिए शपस हमारों में आना है भो गया तो ऐसी गब बाजी करने वाली एक बहुत बड़ी फोज रहती है कुछ लोग आदतन करते रहते हैं कुछ लोग मजगाती लेकर और कुछ लोग बदिराद्य से करते है मेरा सभी सांसदों से आग रहा है कि हम इन सारे सलियंत्रों का शिकार न बनें दूसरा हमारे जो हिंदी एलाइंस वालों ने इस चुनाओ में फेक न्यूज में एक्स्परटाइज कर लिया डबल पीएचरी कर लिया उन्हों ने वो शायद इसका भरपुरूप करेंगे हम कृपा करके इन चीजों से दूर रहें अफ़ाओं से दूर रहें यह जो टीम बैठी है वो अनुभवी टीम है मुझे भी सही सला देने वाली टीम है और इसलिए टीम मिल करके बहुत सही निर्णे करने वाली है पृपा करके ब्रेकिंग जो इससे के अधार पर देश चलेगा नहीं यह मान के चलिए साथियों विक्षित भारत का संकल पर लेकर करके हम चले है तीन नंबर की इकनोमी पहुंच रहा मैं जानता हूँ जिस्चित रोड में अपके साथ उसको अमपार करने वाले हैं और मैंने पहले भी कहा था कि मेरा पल-पल देश के नाम है मेरा पल-पल आप लोगों के नाम है मैं 24 by 7 आवेलेबल हूँ हमें मिलकर के देश को आगे बढ़ाना है फिर से एक बार आप लोगों ने मुझ पर जो विश्वास जताया है जो प्यार दिखाया है और जो समर्थन दिया है वाकई मैं मानता हूँ भरत के लोगतंते के एक बहुत बड़ी ताकत है मैं जीतना आपका आप हर व्यक्तिकर उतना कम हो और मैं विश्वाद दिलाता हूँ कि मैं आपकी आशा आप एक्षाओं को पूरी करने में परिश्वाद करने में कोई कमी नहीं देखना मेरे लिए जन्मा सिर्फ और सरफ वन लाइफ वन मिशान और वो है मेरी भारत माता यह मिश्चन है 144 करोर देख्वाद्छों के सपनों को पूरा करने के लिए खब जाना यह मिश्चन है 140 करोर देख्वाद्छों को हजार साल की मुसीबतों से जो गुजरी की पीड़ी दर पीड़ी है उसे मुक्ति दिला करके सम्मान के साथ भिश्व में मेरा हर देश वासी दुनिया उसे देखे तो उसका मन कर जाए काश ये हिंदुस्तान का है अरे नेजर मिल जाए तो अच्छा होगा ये मैं स्थिति पैदा करना जा उसका मन लालाईद होना जाए हिंदुस्तानी है अरे याँ जरा हाथ में लालू कुछ एनरजी मुझे भी आ जाए मैं देश कोई सुचाए पिले जाना चाहिए और साथियो मुझे पक्का भिश्वास है आपका साथ आपका सयोग आप पानुभव बहुत बड़े परणामों की संभावना इले करके आया है लोग सभा का एक गठन उन सभी आकांच्छाओं को पूरा करेगा मैं फिर एक बार आप सब का रदय से बहुत बहुत धन्यवाज करता हूँ